वेल्कम पू मैं चानल माई पार्सालावाई ही तुनिगम आज मैं आपके लिए SOF ओलम प्याट से स्लेवर्स एंड सेंपल पेपर क्लास सेकेंड के लिए इंटरनेशनल साइंस ओलम प्याट के बारे में बात करने आई हूं इस वीडियो में आप इस class के sample paper, slivers, exam date, registration fees, exam के date कब है, exam कहां होगी और इससे relative सारे information आपको इस वीडियो में मिलेंगे तो चलिए इसके बारे में जानते हैं यह organization, science olympiad organization के दुआरा यह olympiad करवाए जाते हैं, SOF olympiad, इसका full form है science olympiad foundation eligibility, student class first and 12 तक कोई भी बच्चे इस exam में participate कर सकते हैं यह हम science olympiad के बारे में बात कर रहे हैं, इससे पहले math olympiad के हमने आपको details बता दिया था अगर आपने उसे नहीं देखा तो एक बार वस्य देखें, exam date है 18 October, 12 November और 3 December यह तीनो date पर science olympiad class second की exam होगी, इन तीनो date में से आपके school में जिस date को choose किया गया है उस date को वहाँ पर exam होगी, exam mode offline रहेगी अर्थार्थ, आप exam school time में school में बैट कर दे सकते हैं, registration school के द्वारा ही करवाई जाती है, direct आप online या individual आप इसके application process में participate नहीं कर सकते हैं, अर्थार्थ इसका exam देने के लिए form भरना है आपको school से, और school में ही इसके exam होगी, exam mission fees 125 रुपीज है और यह exam साल में एक वाण ली जाती है, language जो है इसका English रहेगा और timing वान आट्स रहेगे, तो चलिए अब इसके हम sample paper और syllabus देख लेते हैं, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीज हमारे चैनल को like कीजे, subscribe कीजे and share कीजे, इसी प्रकार के educational वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेंगे, class 3 के SOF आलाम प्याट 2024-25 से related सारे sample paper and exam से related सारे information subject wise हमने वीडियो बना के डाले हैं, अगर आपको देखना चाहते हैं तो एक बार आवस्ते देखें चलिए आज का class 2 के लिए देख लेते हैं, सबसे पहले हम exam का pattern और question देखते हैं, question paper science के 3 section में बटे रहते हैं, पहला है logical reasoning, दूसरा science और तीसरा achiever section, logical reasoning से 5 questions रहते हैं और per question 1 marks रहते हैं, science से 25 questions रहते हैं और per question 1 marks और achiever section से 5 questions रहते हैं और इनसे भी per question 2 marks रहते हैं, टोटल कोश्चन 35 रहते हैं और टाइम 1 आर्ज का रहता है यहाँ पर हम सैंपल पेपर के रूप में हर सेक्षन से कुछ कोश्चन को देखेंगे अल्मुस्ट 10 कोश्चन हम सैंपल के रूप में देखेंगे जिससे कि आपको आइडिया हो जाए कि यहाँ पर किस प्रकार को question पूछे जाते ही चलिए आप इसके हम स्लेवर्स देखते हैं Section 1 है Pattern, Odd, One, Out, Measuring Unit, Geometrical Shape, Analogy, Ranking Test, Grouping of Figure, Embedded Figure, Coding, Decoding यह हमारा reasoning का स्लेवर्स है And Section 2 Science का स्लेवर्स हो जाता है Plant, Animals, Human Body, Food, Housing and Clothing, Family and Festival, Good Habit and Safety Rule, Transport and Communication, Air, Water and Rocks, Earth and Universe And Section 3 Higher Order Thinking Questions रहता है स्लेवर्स ऐस पर एस Section 2 आप इसमें कुछ ट्रीकी questions पूछे जाते है लेकिन स्लेवर्स और्मोस्ट वही रहता है जो Section 2 में दिया गया है या Class Second के बच्ची किसी भी बोर्ट से हो शायवा सिबेसी बोर्ट हो स्टेव बोर्ट हो या ICC बोर्ट और्मोस्ट लेवर्स इसका यह ही रहता है तो चलिए देखते है पहला Section है Logical Resilin Question No.1 Dash is needed to buy the twice train so below यह एक ट्रेन है ट्वाय है जिसकी कीमत 130 रुपीज है इसमें चार आप्शन दिये गए इसमें से कौन से आप्शन से बच्चा जो है यह ट्रेन ट्वाय खरीच सकता है ट्वाय ट्रेन खरीच सकता है तो चलिए देख लेते हैं पहला है 100 note and 25 रुपीज तो यहां पर क्या हो जाएगा 100 प्लस 10 प्लस 10 यह हमारा हो जाता है 120 नेक्स तीसरा आप्शन से 250 note and 3 10 रुपीज 250 note है 50 plus 50 plus 10 plus 10 plus 10 तो इसको हम प्लस करते हैं तो हमारा हो जाता है 50, 50, 100 और यह 30 130 जो की कोश्टर 130 तो करेक्ट रैंसर हो जाता है option C 250 रुपीज note and 3 10 रुपीज इस option से हम यह ट्वाय ट्रेन खरीच सकते हैं चलिए कोश्टर नमबर 2 देखते हैं number of pencil in each three equal groups of given pencil is यहाँ पर three equals group हमें बनाना है तो इसमें से कितने pencils का हम group बनाएंगे तो चलिए सबसे पहले तो इसके हम pencil को count कर लेते हैं कि कितने pencil है three equal group बनाने है हमें pencil कितने है one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen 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 है three equals group बनाने हैं तो हम five हाथ के group बना सकते हैं one two three four five one two three four five तो one two three four five यहाँ तिन equals group बनाने हैं तो यहाँ पर कौन से numbers हो गएं तो correct answer हो जाता है option एक five next question number three if rectangle shape is related to board तो तो then same way is related to माली यह question के according यह खाली rectangle दिया गया है इससे एक blackboard बन जा रहा है तो इसी प्रकारी oval shape से कौन सा option होगा तो यह oval खाली है इससे यह हमारा एक बन रहा तो correct answer हो जाएगा option A चलिए next questions की तरफ हम बढ़ते हैं यह हमारा science slavers से start हो जाता है the given figure show the black box containing an object कुनाल पुट इस हैंड into the box and make the following comments it is cold, it is rough, it is hard which sense organ did कुनाल use to make these descriptions कुनाल एक खाली blank box है जिसमें heart डालता है object के बारे में फिर वो बताता है कि यह cold है यह rough है यह hard है तो question पूछा जा रहा है which sense organ did कुनाल use to make this description यह descriptions किस के दौरा दिया जा रहा sense कौन से sense organ के दौरा बच्चों हमें पता है 5 sense organ होते हैं ear, eyes, skin, tongue and nose तो यहां पर चार आपको दिया गया है ear से हम सुनने का काम करते हैं, skin से touch करके महसूस करते हैं, tongue से taste करते हैं कि यह मीठा है यह खटा है यह तीखा है, and nose से हम सुनकते हैं तो यहां पर क्या हो रहा, sense organ क्या हो रहा है, following comments heart डालके वो इसपर्स करता है और touch करके वो बता रहा है कि यह cold है, यह rough है, यह heart को क्या हो जाएगा, option D is the skin question number 5, my father's nephew or nice is my a cousin, the uncle, the aunt, the brother-in-law मेरे father के nephew या nice मेरे कौन होते हैं, father के nephew में तब father के भाई के बच्चे, father के क्या कहलाते हैं तो nephew भतीजा या भतीजी तो हमारे चाचा के जो बच्चे होते हैं और हम दोनों में क्या relation होता है, कल्चन्स हम कहलाते हैं तो correct answer हो जाएगा, option A, क्या लिए, next question number six, question number six, we wear desk cloth in winter to keep ourselves, इन में से हम कौन सा कप्रा पहनते हैं, winter season में कि जो हमें गर्म रख सके, A, cotton, B, nylon, C, oil and B, self, तो we wear oil and cloths in winter to keep ourselves warm, this part of the given plant made food, इसमें से plant का कौन सा भागे, जहां पर plants food बनाता है, तो हमें पता है, तो हमें पता है कि plants जो है, leaves के द्वारा photosciences, जिसकी प्रकिरिया के द्वारा foods बनाता है, तो यहां पर T जो है fruits हो रहे है, flowers है, यहां Q, leaves हो रहे है, S, root and R, state, तो leaves कौन सा भागे है, Q, तो correct answer हो जाएगा, option C, Q, next question number 8, which of the following mode of transport is pulled by animals, A, cycle, B, tanga, D, cheap, और D, car, इसमें से कौन सा से transport का function है, जिसमें की animal के द्वारा इसको खीचा जाता है, तो चलिए इसको हम देखते हैं, तो cycle, टांगा, टांगा जो है option is the correct option, जिसमें animals के द्वारा transport को खीचा जाता है, next question है, achiever section, achiever section से हम देखेंगे, study the given family treat carefully, यहाँ पर एक family की treat दी गही है, और यहाँ, square सिर्फ male के लिए है, around सिर्फ female के लिए है, हमें बताना है, how many nephew does x have, यहाँ, x का nephew कौन है, nephew मतलब भाई के बच्चे को हम nephew कहते हैं, ठीक है, तो यहाँ male के लिए rectangle safe है, तो यहाँ पर एक parents हैं, जिनके तीन बच्चे हैं, one, two and three, जिसमें तो male हैं and एक female है, ठीक है, तो यह family है, इनकी दो बच्चों की married हो चुकी है, marriage हो चुकी है, तो इनके तीन बच्चे हैं और इनके दो बच्चे हैं और इनके दो बच्चे हैं और इत बच्चे unmarried हैं, तो यह x है, इसका यह भाई हो गया, तो भाई के बच्चे हो जाते हैं, nephew, तो कितने बच्चे हैं के 1, so direct answer is option C, 10, study the given few chart carefully in which group PQRS fruit to kiwi can be placed, kiwi में, fruits में कितने series, को हम समझते हैं पहले, फिर हम देखते हैं, किस तरह का यह answer आएगा, तो चलिए इसको हम देखते हैं, इसकी image के दोरा हम समझते हैं, किवी का image हमने यहां पर रखा था, एक सेक्टेंड, किवी image, यह देखिए, यह कीवी image हैं, यह कीवी हो गया और यह इसमें छोटे छोटे सेट्स हैं, यह क्या है हमारा over save है, ठीक है, तो questions के recording हमारा क्या हो रहा है, यह हमारा हो रहा है, over save, यह round कट जाता है, अब इसमें one sets होते हैं, many sets होते हैं, अभी हमने image में देखा हैं, कि many sets होते हैं, तो correct answer is yes, so, answer option D is the correct answer, I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, प्लीज हमारे चैनल को लाइक कीजे, subscribe कीजे and share कीजे, इसी प्रकार के educational वीडियो के है, thank you